नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो साथियों, अभी मैं आपको एक वैरायटी दिखाने वाला हूं जो कि है Namdhari Seeds की 136 नंबर phoolgobhi की वैरायटी है और बहुत ही बेहतरीन और कामयाब वैरायटी है। अभी देखिए, मैं इसी खेत में खड़ा हुआ हूँ जिसमें Namdhari Seeds की 136 नंबर की ये लगा लो दो से तीन हार्वेस्टिंग हो भी चुकी है। तो देख सकते हैं, सबसे पहले इसकी क्वालिटी देखिए, ये वैरायटी है। इसका बैक साइड में आपको दिखा देता हूँ और ये इसका रिजल्ट है भाई, ये रिजल्ट है इसका। प्लांट भी बहुत ही अच्छा ग्रो करता है और जो फूल आता है ना गोभी का, वो भी देखिए नीचे तक बिल्कुल सफ़ेद है, मोती जैसा सफ़ेद है और पत्थर जैसा ठोस फूल है। जैसा पंद्रह बाईस का होता है ना, उसी प्रकार से बिल्कुल ठोस फूल है। ये देखो, कल इसमें हार्वेस्टिंग की गई थी, अभी इसमें पानी भी लगा दिया है, देख सकते हैं। और कमेंट करके बताओ भाई, जो फूल है वो कैसा है। बिल्कुल चमकदार फूल है 136 नंबर का। और इसकी जो पनीरी डाली गई थी ना, वो डाली गई थी जुलाई के लगभग फर्स्ट वीक में डाली गई थी और लगभग 25 से 28 दिन में इसकी पनीरी तैयार हो गई थी और जुलाई के लास्ट वीक में इसको ट्रांसप्लांट कर दिया था। यहाँ पर जुलाई के लास्ट वीक में इसको ट्रांसप्लांट कर दिया था और लगभग साठ दिन, साठ या पैंसठ दिन बाद इसकी हार्वेस्टिंग शुरू हो गई थी। अभी देखिए इसकी दो से तीन हार्वेस्टिंग हो चुकी है और बहुत ही बढ़िया फूल देख सकते हैं, बिल्कुल चमकदार फूल है, शानदार फूल है, कोई भी कमी नहीं है। प्लांट है वो भी देख सकते हैं, सारे प्लांट जितने प्लांट है अच्छा ग्रो किए हुए हैं। ये देखिए नीचे का जो तना है वो भी मजबूत है, पत्ते है वो भी मजबूत है और जो फूल आ रहा ना एकदम से मक्खन है, मक्खन। अगर आपको इसको देखोगे ना फूल को तो आपको खाने का मन करेगा, ऐसा फूल है। तो वैरायटी में कोई कमी नहीं है, मैं किसी की प्रमोशन नहीं कर रहा क्योंकि हमने काफ़ी वैरायटियाँ लगाई हुई है। वेलकम की भी हमारे पास, आर के सीड्स की भी है, सजेंटा की पंद्रह बाईस भी है, नाथ की भी है, एक दो वैरायटियाँ और भी लगाते हैं। लेकिन आज मैं बात कर रहा हूँ Namdhari Seeds की 136 नंबर। कोई कमी नहीं है भाई, कोई भी किसान साथी लगाना चाहता हो तो दी बेस्ट है। और ये एक फूल नहीं है, देखिए दूसरा फूल भी मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला देखिए, ये भी शानदार है, चमकदार है, जानदार है और वज़न बहुत अच्छा। सबसे अच्छी बात होती है कि फूल के अंदर वज़न बहुत ही अच्छा है। कई बार फूल होता है क्या, खिला हुआ फूल होता है, मतलब थोथा फूल होता है भाई, उसके अंदर वज़न नहीं निकलता। लेकिन ये Namdhari Seeds की एक ऐसी वैरायटी है जो कि गुथा हुआ फूल आता है, ठोस फूल आता है। अगर फूल ठोस होगा तो वह वजन भी अच्छा निकलेगा और भाव अच्छा मिला तो भाई आमदनी भी अच्छी होगी। तो अगर कोई किसान साथी इसको लगाना चाहो तो अगली बार इसको लगा सकता है भाई।
Namdhari Seeds का 136 नंबर जो कि बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन भी दे रहा है और क्वालिटी में कोई कमी नहीं है, दमदार क्वालिटी है, शानदार क्वालिटी है, जानदार क्वालिटी है। तो किसान साथी इसको लगाकर अच्छा मुनाफा कमा सकते हो भाई। तो आपने कौन सी वैरायटी लगा रखी है कमेंट करके ज़रूर बताओ भाई। और आपकी साइड phoolgobhi का क्या भाव चला हुआ है? हमारे हरियाणा में हिसार डिस्ट्रिक्ट के Hansi तहसील में phoolgobhi का जो भाव है पैंतालीस रुपये किलो से लेकर पचास रुपये प्रति किलो के हिसाब से जा रहा है। फ़िलहाल होलसेल का रेट मैं आपको बता रहा हूँ भाई। तो ये वैरायटी कैसी है कमेंट करके ज़रूर बताएं भाई।